हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S22 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट जो आपका फेल्ड हो जाता है, इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर अपडेट जो होता है ना, वो फेल्ड हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गए, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। आप अपने फोन को रीस्टार्ट कर लीजिए, इससे आपके मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम की बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है कि आपको देखिए अपने मोबाइल फोन का जो इंटरनेट होता है ना, आप जब भी कभी अपने फोन का सॉफ्टवेयर आप अपडेट करते हैं तो आपको अपने मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। कई बार ये इंटरनेट हमारा बंद रहता है, जिसके कारण हमारे फोन का सॉफ्टवेयर का जो अपडेट होता है वो फेल्ड हो जाता है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको ना एक चीज और ध्यान रखनी है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो आप इंटरनेट का रिचार्ज आप कराते हैं वो आपको चेक करना है, ठीक है। कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया। कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे फोन का इंटरनेट का जो रिचार्ज होता है ना वो खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से भी हमारे फोन का जो सॉफ्टवेयर का अपडेट होता है वो फेल्ड हो जाता है, ठीक है। हम कभी भी अपने फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट करते हैं तो वो फेल्ड हो जाता है। तो आपको अपने ये कंफर्मेशन कर लेनी है कि आपके फोन का इंटरनेट का जो रिचार्ज होता है वो खत्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखिए फोन का जब भी हम सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं तो उसमें जो थोड़ी बहुत जो एमबी या जीबी लगती लगती है, ठीक है ना। तो इसका आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको जो है सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है। देखिए दोस्तों आपको अपने फोन को है ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो मोबाइल फोन को आपको रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का आपको सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। तो यहाँ पर आपका जो है ना इस वाले पेज में सबसे ऊपर यहाँ पर आपको रीसेट आपको टाइप करना है। तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, रीसेट पे टाइप करना है। तो आपको जो है ना आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपको अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की सॉफ्टवेयर अपडेट फेल्ड की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताए हैं सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके मोबाइल फोन की जो सॉफ्टवेयर अपडेट की फेल्ड की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी।